Hello friends, good evening. काफ़ी टाइम बाद वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, उसके कुछ पर्सनल रीजन थे, ठीक है। तो अभी वीडियो कंटिन्यू होने वाली है। ओके, सो सबसे पहले आज कुछ स्टॉक्स मैं बताऊंगा जो स्टॉक्स अभी अपने सपोर्ट पे है और आगे चल के इनमें मूव आ सकता है। सबसे पहले लेते हैं IDFC first bank. IDFC first bank में आप देखेंगे कि एक ट्रेंड लाइन जो ये दिख रही है आपको, इसके अंदर ये अभी स्टॉक रेंज बाउंड है, एक तरीके से कह सकते हैं कि गिरावट आई, फिर ऊपर गया स्टॉक, फिर धीरे धीरे फॉल आया नीचे, फिर थोड़ा सपोर्ट पे गया, फिर इसके नीचे भी गया था, बट यहाँ से बाइंग हो गई। कभी कभी फॉल्स ब्रेकडाउन हो जाता है। तो स्टॉक के फंडामेंटल अच्छे, कंपनी गुड है, ठीक है। और फिर यहाँ से बाइंग आ, आ रही है, ठीक। और फिर ये इस लेवल पे जाके थोड़ा सा करेक्ट हुआ, ठीक। तो अभी इसमें क्या कर सकते हैं, देखो सिंपल सा ये चीज है कि अगर ये ब्रेकआउट करता है यहाँ से तो इस लेवल और ये लेवल तक जा सकता है, मतलब 97 से लेके 100 तक ये अभी अप मूव दिखा सकता है। हालांकि कोई रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ चार्ट मैं एनालिसिस कर रहा हूँ चार्ट का, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 97 का फर्स्ट एंड सेकेंड 100 का, अगर इसको ये ब्रेकआउट देता है, इसके ऊपर ये निकलता है, फिर ये 97 और 100 तक जा सकता है। उसके बाद फिर अगर उसके ऊपर भी ब्रेकआउट देगा तो फिर ये लगभग 120 130 तक भी जा सकता है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटल वाइज अच्छी है, कि लोन ग्रोथ भी अच्छी है, और फिर ये बैंक जो है अच्छा बैंक है, ठीक है। अब ये एक तरीके से कह सकते हो कि ये अंडर वैल्यूड है, ठीक है, ओवर वैल्यूड नहीं हुआ है, अंडर वैल्यूड है, ठीक है। तो अभी प्राइस में दम है और ये ऊपर जा सकता है, ठीक है। अब रही बात दूसरे स्टॉक्स की, तो दूसरा स्टॉक्स मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे L T I Mindtree. L T I Mindtree के रिजल्ट कुछ अच्छे नहीं आए थे, इस वजह से मार्केट में ये गिर गया, ठीक। तो अभी इसमें देखो प्रॉब्लम इसमें एक चीज है कि अभी अपने सपोर्ट पे है, ठीक। ये ये लेवल देख रहे हो ना, ये सपोर्ट पे, ये एरिया पे अच्छा खासा एक क्रूशियल अपने काफी काफी दिन बाद आया, लगभग ये देख सकते हो ना जून, अगर इसकी डेट देखें तो ये लगभग ये यहाँ पे लास्ट टाइम कब आया था, ये 2023 अप्रैल में आया था, मतलब एक साल पहले आया था यहाँ पे। उसके बाद ये ऊपर भी गया था बट नीचे फिर फॉल आ गया, मतलब एक तरीके से कह सकते हो कि इसमें कोई अभी गेन नहीं मिला है, काफी टाइम से एक रेंज के अंदर, उसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, ठीक। तो अगर ये यहाँ से बाउंस बैक करता है तो फिर ये 6000 तक जा सकता है। अगर ये यहाँ से फॉल किया, यहाँ से फॉल करने का मतलब है कि इसके बुरे दिन शुरू हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये अच्छा खासा एक क्रूशियल सपोर्ट है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये लेवल जो है, ये लेवल क्रूशियल सपोर्ट है, मैं यहाँ पे मार्क कर देता हूँ। देखो ये लेवल जो है ये क्रूशियल सपोर्ट है, अगर यहाँ से गिरेगा तो यहाँ पे आएगा, ठीक है, क्योंकि ये पैटर्न पे सपोर्ट ले रहा है। देखो ये जो ये पैटर्न बन रहा है इस पे सपोर्ट ले रहा है, अगर ये यहाँ से गिरता है तो यहाँ तक आ सकता है, ठीक है। लेकिन अगर ये यहाँ से बाउंस बैक किया, ठीक है, तो फिर 6000 तक जा सकता है। तो अभी वेट एंड वॉच, अगर यहाँ से ब्रेकआउट देने लगे लगभग इस लेवल के ऊपर जाए तो यहाँ पे कुछ किया जा सकता है, ठीक है।
कोई भी शेयर की रिकमेंडेशन नहीं, आप जो है सोच समझ के ही ट्रेड करिए, आंख बंद कर ट्रेड नहीं करना है। मैं सिर्फ Chart Pattern बता रहा हूँ कि कैसे स्टॉक बिहेव कर रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं HDFC Bank की। HDFC Bank में भी अच्छा खासा कुछ ऐसे ही चल रहा है काम। देखो ये जो रिजल्ट इसके अनुमान के मुताबिक आए थे, बट ठीक है अभी ये स्टॉक चल नहीं रहा है। अभी ये इसका जो करेक्शन तो हो गया, लेकिन अभी ये तो तुरंत नहीं चलेगा, थोड़ा टाइम में भी ले। उसके बाद ये देखो एक पैटर्न के अंदर है, इसके बाहर गया था कुछ टाइम तक, ये यहाँ पे ट्रेड किया, उसके बाद ऊपर गया, फिर इसको टच किया अपने रेजिस्टेंस को इस लेवल पे जहाँ पे मैंने मार्क किया लाइन को, ठीक, इस लाइन को इसने टच किया, उसके बाद फिर नीचे आया। तो ये एक तरीके से अभी इसके अंदर है, जब तक या तो अगर इसके अंदर ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देगा तो फिर नीचे जाएगा, लेकिन अगर ये ब्रेकआउट दिया तो पहला टारगेट इसका 1720 तक ये जा सकता है। उसके पहले छोटा सा रेजिस्टेंस आएगा, लेकिन उसके बाद ये 1720 मतलब 1640 1720, ये अभी नियर टर्म के टारगेट है इसके। HDFC Bank अगर इस लेवल को ये ब्रेक करता है तो ठीक, ओके। अब एशियन पेंट की बात कर ले तो एशियन पेंट भी सिमिलर स्थिति में है। ये काफी टाइम से देखो का, काफी टाइम से परफॉर्म नहीं किया है। लास्ट टाइम ये देखो 2021 मई की बात करो, लगभग 21 से 22, 22 से 23, 23 से 24, तीन साल हो गए। तीन साल से ये एक रेंज में फंसा हुआ है। कहाँ फंसा हुआ है? ये एक रेंज में फंसा हुआ है, देख लो ये जो है ये इस रेंज में फंसा हुआ है। जब तक इस रेंज से ये बाहर नहीं जाएगा तब तक इसमें कुछ हो नहीं सकता। हालांकि ये सपोर्ट पे है, अच्छा खासा ये सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है। ये जो लेवल का सपोर्ट है ये सपोर्ट है इसका एरिया, ठीक है। तो ये अपने सपोर्ट पे ही ट्रेड कर रहा है। ये तो हो सकता है ऐसे सपोर्ट पे ट्रेड करे फिर ऊपर जाए, ये तो लग रहा है ये। तो अगर ऊपर जाएगा तो लगभग ये लेवल 3400 का नियर टर्म का इसका लेवल, उसके बाद 3600 का, दो लेवल है 3400 और 3600, ये एशियन पेंट जा सकता है, ठीक है, ओके। अब बात कर लेते हैं एक और स्टॉक्स है तो पीवीआर। पीवीआर का भी सिमिलर हाल है। जितने भी स्टॉक्स मैं बता रहा हूँ बिल्कुल सपोर्ट पे हैं। अगर ये यहाँ से ऊपर चलना चालू किए तो अच्छा खासा ये यहाँ से ऊपर चलेंगे। तो देखो ये जो लेवल था यहाँ से, ये एक सपोर्ट था, इस सपोर्ट से ऊपर आए, ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये लेवल इसका रेजिस्टेंस है, और इसके बाद ऊपर निकलेगा तो पहला टारगेट ये लेवल का है, पंद्रह सौ बहत्तर का टारगेट आएगा, दूसरा टारगेट आएगा अट्ठारह सौ रुपए का, ठीक, और तीसरा टारगेट आएगा इसका बाईस सौ रुपए। तो मुझे लगता है कि इसकी चाल यहाँ से चलेगी और पंद्रह सौ बहत्तर का पहला टारगेट, दूसरा अट्ठारह सौ, तीसरा बाईस सौ, ये हिट करेगा मुझे लग रहा है आने वाले टाइम में, ठीक है। इसमें करेक्शन हो गया खत्म मेरे हिसाब से, कंसोलिडेशन चल रहा है, उसके बाद ये ऊपर चल सकता है। तो ये स्टॉक की एनालिसिस थी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, तब तक के लिए बाय बाय।